हाय एवरीवन, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मैं भी यहाँ पे ठीक हूँ। तो जी आज का टॉपिक बहुत मज़ेदार होने वाला है, जो है Ramzan के हवाले से। Ramzan की आ, पहले से ही किस तरीके से प्रिपरेशन हम लोग कर सकते हैं उसके लिए है ना। इसमें आज समोसे वगैरह की जो रेसिपी है उस तरीके से नहीं है, ये कुछ यूनिक आपको इसमें टिप्स मिलेंगी, तो आप देखते रहिए। आगे आपको बताने वाली हूँ। ये Ramzan की इस तरीके की मेरी तैयारियाँ हैं जो मैंने बना के भी बताई है और किस तरीके से हम लोग पहले से स्टोर कर सकते हैं बना के। तो जी चलिए चलते हैं। तो जी मैंने ले लिए हैं, तो जी ले लिया है पुदीना और धनिया। धनिया को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है, लेकिन आप प्लीज़ बिल्कुल भी इस तरीके से कट मत करिएगा। आप धनिए को मतलब ले लेना और उसके जो लीव्स होते हैं वो कट कर लेना। मैंने इसकी जो डंडियाँ होती है, स्टेम होती है, उनके साथ में डाल दिया था और डाल दी थी आ, हरी मिर्च और हमने डाला है लहसुन और साथ ही में मैंने इसमें डाल दिया काली मिर्च, ब्लैक सॉल्ट और जो दाल मिलती है वो मैंने ऐड कर दी है हाफ़ कप जितनी। और हम इसमें डाल देंगे चाट मसाला टू टेबलस्पून और सॉल्ट ऐड कर देंगे और इसे हमें पीस लेना है। पीसने के बाद में कुछ इस तरीके से हो जाएगी, तो इसे हमें सुखा लेना है आ, फ़ैन के नीचे। तो ये दो दिन के बाद में आप देख सकते हैं इस तरीके से सूख गई थी हमारी ग्रीन चटनी बनेगी ये। तो ये हम लोग Ramzan में हमारे लिए इतनी इजी हो जाएगी, आप इस तरीके से बना के रखोगे और इसे पीस लेना है मिक्सर के जार में। तो देखो मैंने इस तरीके से पीस लिया और इसे छान लेंगे। जो भी कुछ इस तरीके से कच कचरा वगैरह होगा या फिर कुछ दाने रह गए होंगे तो वो निकल जाएंगे और इस तरीके से हम लोग जिपलॉक पाउच में पैक कर देंगे। आगे मैं बताऊंगी इसको किस तरीके से बनाना है। तो हम अब बना रहे हैं प्रीमिक्स जो है, है हमारे सांभर के लिए। तो मैंने तुअर की दाल को ड्राई रोस्ट कर लिया। तो जी हमने ले ली है जीरा और चने की दाल और धनिया और मेथी ले ली है वन टेबल स्पून और इसे हमने एक टेबल स्पून ऑयल में आ, फ्राई कर लेना है अच्छे से। ये हल्के से फ्राई हो जाएगी हमारी, तब इसमें हमने सूखी हरी सूखी मिर्च ऐड कर देनी है और इसे भी फ्राई कर लेना है। साथ में कढ़ी पत्ता और इमली ऐड कर देनी है और इन सबको हमें अच्छे से हल्के से फ्राई कर लेना है। अब इसे में हम मिक्स कर देंगे जो हमने तुअर की दाल पहले ड्राई रोस्ट की थी इसमें, और इसका बना लेंगे हम बारीक। ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद में हम इसे बारीक पाउडर बना लेंगे और इसे पैक करके रख देंगे। तो ये हमें Ramzan में हमारी ये एक रेसिपी हमारी तैयार हो जाएगी इस तरीके से। तो बस ये हमारी सांभर की प्रीमिक्स रेसिपी है और किस तरीके से बनाना है मैं आगे बताती हूँ। तो चलिए बनाते हैं इसे। तो वन कप मैंने ये ले ली थी हमारी जो प्रीमिक्स तुअर की दाल।
और इसमें मैंने डाल दिया था गर्म पानी और इसे मिक्स करके हमें साइड में रख देना है ताकि इसमें अच्छे से ये फूल जाए और जो भी इसमें इसका टेस्ट काफ़ी अच्छे से बढ़ जाएगा। तो आपको गर्म पानी ही ऐड करना है। तो मैंने ले लिया था कुकर और उसमें डाल दिया था ऑयल। ऑयल डालने के बाद में हमें हमारी वेजिटेबल्स पहले कट करके रखनी है, जिसमें हमारे आएंगे लौकी और ड्रम स्टिक, बैंगन और टमाटर और प्याज और कड़ी लीव्स। इसकी जगह पे भी आप पम्पकिन भी ऐड कर सकते हो, लौकी आप नहीं खाना चाहते हो तो, और आलू भी ऐड कर देना, मैंने आलू ऐड किया था, बताना भूल गई। और फिर मैंने राई और जीरा और कड़ी पत्ता ऐड कर दिया था, प्याज ऐड कर दिए, प्याज और प्याज हमारे फ्राई होने के बाद में हमारी जो सारी वेजिटेबल है, टोमेटो, बैंगन, और इस तरीके से हम बच्चों को सारी वेजिटेबल्स खिला सकते हैं, नहीं तो बच्चे नहीं खाते हैं। अब हमें जो हमारे बेसिक मसाले हैं, रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और ग्रीन चिली का पेस्ट और हमारा लहसुन अदरक का पेस्ट हमें ऐड कर देना है। सारे मसालों को कर लेना है मिक्स अच्छे से। अब इसमें हम टू ग्लास वाटर ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में हमें टू से थ्री विसल में हमारे ये सांभर तैयार हो जाएगा। और ये हमारा इतने इजी तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, आप गाइस ज़रूर ट्राई करके देखना। और जो हमने दाल भिगोई थी, हमारा जो प्रीमिक्स सांभर का था वो ऐड कर देना है। बस ये मिक्स हो गया है और इसमें मैंने जो पानी बचा हुआ था मिक्स करके वो भी ऐड कर दिया है। साथ ही में इमली का पानी तो मैंने ऐड कर दिया है इमली का पानी। अगर आप इमली नहीं ऐड करना चाहते हो, लेमन जूस भी ऐड कर सकते हो। साथ ही में मैंने जैगरी ऐड कर दी है, इससे काफ़ी फ्लेवर अच्छा हो जाएगा और हमारे सांभर दो से तीन मिनट में तैयार हो जाएगा। तो जी अब बनाने जा रहे हैं हम लोग ग्रीन चटनी, जो हमने प्रीमिक्स पाउडर बना के रखा था पहले से, उसमें हमने कर्ड ऐड कर दिया और इसे मिक्स कर दिया और इसे हम लोग ने साइड पे रख दिया। नेक्स्ट चटनी बना रहे हैं, जिसके लिए हमने वन टेबल स्पून हमारा प्रीमिक्स ग्रीन चटनी का ले लिया और लेमन ऐड कर दिया। तो ये हमारी बन गई एक ग्रीन चटनी नॉर्मल वाली। और हम इसे अभी जो दही वाली है उसमें तड़का दे देंगे। तो हमने राई और कड़ी लीव्स के तड़का दे दिया हम लोग ने। तो ये बस बन गई हमारी दोनों चटनी। आप अलग-अलग तरीके से इस प्रीमिक्स से बना सकते हैं। तो थर्ड रेसिपी है हमारी ये जो आ, इडली के लिए है। तो ये उड़द की दाल मैंने ले ली थी और इसमें डाल दिए थे पोहा। इसे हम लोग ने ड्राई रोस्ट कर लेना है अच्छे से। ये हो गया हमारे ड्राई रोस्ट। अभी इसे मिक्सर के जार में हमें पीस लेना है और साथ ही में मैंने दो कप इसके अंदर चावल का आटा ऐड कर दिया है और इसे छान लिया है। छान के ही हमें ऐड कर देना है। और इसमें मैंने सूजी को हाफ कप सूजी ले ली, उसे भी ड्राई रोस्ट करके ऐड कर दिया है साथ में। और साथ में मैंने ले लिया है बेकिंग सोडा पर बेकिंग तो इन सबको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। और, और मिक्स करने के बाद में मैंने सॉल्ट भी ऐड कर दिया था। तो इस तरीके से हम बना के रखेंगे तो Ramzan में कभी भी हम लोग थके हो या फिर कुछ भी बनाने का मन नहीं हो तो इस तरीके से प्रीमिक्स हमारे पास में बने होंगे तो हम लोग इजीली बना सकते हैं। तो मैंने बना के रख दिए हैं।
और अब इसे बना बना के बता देती हूँ मैं आपको। तो इसमें मैंने कर्ड ऐड कर दिया था और इसे पानी डाल के इसे मिक्स कर लेना है अच्छे से। और इसमें आपको अगर सॉल्ट कम लग रहा हो तो ऐड कर देना, क्योंकि उसमें मैंने वन टेबल स्पून ही सॉल्ट ऐड कर दिया था। इसी टाइम पे हम जब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तब हमें इसमें ना आ, हमारा जो रेगुलर इनो होता है ना वो ऐड कर देना है। तो उससे अच्छे से हमारा बैटर फॉर्मेट हो जाएगा और इडली हमारी अच्छे से बन जाएगी। क्योंकि हम लोग जो सॉल्ट ऐड करते हैं ना, सॉरी बेकिंग सोडा जो ऐड किया है ना हमने, तो वो कई बार क्या होता है कि बहुत दिन से हमारे पास रखा हुआ होता है तो उसे इडली का बैटर फॉर्मेट नहीं होता है। तो मैंने भी बेकिंग सॉरी इनो ऐड कर दिया था, जो नॉर्मल वाला होता है वो ऐड करना ज़रूरी है इसमें, नहीं तो आपका फॉर्मेट नहीं होगा तो अच्छे से इडली बनेगी नहीं। तो हमारी इडली तैयार हो गई है, साथ ही में हम लोग इसी से ढोकला भी बना लेंगे। तो बस ये मेरा ढोकला बन गया था, मैंने कट कर लिया है और इसे मैं आप देख सकते हो कितना मस्त स्पॉन्जी और जालीदार बना है। बटर ले लिया, जीरा डाल दिया और तिल डाल दिए, हरी मिर्ची स्लाइस करके डाल दी और मैगी मसाला, रेड चिली पाउडर, हल्दी, नमक, ये सब हमारे ऐड करने के बाद में हम जो हमने ढोकला ऐड किया है वो ऐड कर देंगे और पानी ऐड कर दिया था और धनिया ऐड कर दिया साथ ही में और इसे कर लेना है मिक्स। तो इस तरीके से मैं मसाला ढोकला बनाती हूँ। तो और इसमें ऊपर से मैं फिर से वन सैसे मैगी मसाला ऐड कर दूँगी। तो ये बन गए हमारे ढोकले। और साथ ही में आप देख सकते हो सांभर चटनी जो हमारी जो प्रीमिक्स है और साथ में मैंने राइस बना लिए। तो जी ये एक पहले दिन का क्लिप है, ये नेक्स्ट दिन का क्लिप है। तो हम बनाने जा रहे हैं चटनी इमली की। और मैंने जीरा मेरे पास में ड्राई रोस्ट किया हुआ नहीं था तो पहले जीरे को मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया अच्छे से और इसे पीस लूँगी। और साथ ही में मैंने इमली के पल्प को निकाल लिया था और छिलका मैंने अलग कर दिया और इसमें डाल देंगे जैगरी। तो बस मैं पहले इसमें छान वान के मैंने इसको निकाल के रख दिया था और जैगरी ऐड कर रही हूँ और मिक्स कर लूँगी साथ में। और साथ ही में हमारे काम चलते रहते हैं तो लेडीज़ को आदत होती है मल्टीटास्किंग करने की, तो हम बस मल्टीटास्किंग कर रहे हैं। एक साथ में जीरा हमारा फ्राई हो रहा है, एक साथ में हमारी इमली चटनी बन रही है। तो जी मैं इसमें गुड़ के साथ में शुगर भी ऐड करती हूँ, तो फाइव से सिक्स टेबल स्पून मैंने शुगर ऐड कर दी। यहाँ पे हमारा जीरा ड्राई रोस्ट हो गया था। तो चलिए अब डालते हैं मसाले। तो तो जी हमें पहले first of all black salt ले लेना है और सौंठ पाउडर, रेड चिली, धनिया पाउडर, भुना जीरा और सौंफ पाउडर और रेगुलर हमारा नमक और ये सब चीज़ें हम कर लेंगे। ये हमारी इमली की जो पल्प निकाला हुआ है चटनी बना लेंगे तो इसमें ऐड कर देना है और इसे अच्छे से बॉईल कर लेना है। और ये हमारी मैंने फ्रीज कर दिए थे आइस क्यूब की तरीके से और बाकी की जो मैंने जार जो होती है हमारे उसमें मैंने ऐड कर दिए। तो ये ये हमारे जार में फ़िट हो गए और जैसे भी मुझे चाहिएगा तो मैं पहले ही इसे निकाल के रख दूँगी। और अब हम बनाने जा रहे हैं जी हमारे मूंग के दाल के हलवा, जो मूंग का दाल का हलवा होता है वो उसे बनाने, उसका प्रीमिक्स बनाएंगे। तो इसे वॉश कर लेना है हम अच्छे से और मूंग की दाल को अच्छे से वॉश करने के बाद में मैंने इसे नाइट भर रख दिया था तो एकदम सूख गई है ये। और इसे हम मैं कर लूँगी वन टेबलस्पून घी में ड्राई रोस्ट। तो ड्राई रोस्ट करके हमें रख देना है। नेक्स्ट डे का ये क्लिप है। तो ये जी ड्राई रोस्ट हो चुकी है और मैंने प्याज को भी फ्राई करना है। जो ये संडे का दिन है तो जी संडे को मॉर्निंग से ही मैं लग गई थी किचन में और आपको आप पूरे पूरे दिन का संडे का आप बता दूंगी आज का पूरे रूटीन। तो बस हमें इसे मिक्सी को मिक्सी के जार में हमें दाल को ड्राई रोस्ट कर लेना, तो ये हमारा प्रीमिक्स बन जाएगा। आमतौर पे हमें आ, अभी मैं पहले क्योंकि हलवा मैं लेट बनाऊंगी क्योंकि गरम गरम ही अच्छा लगता है। और मैंने वन के जी ऑनियन को चॉप करके रख दिया था पहले से और इसका हम बना लेंगे बिरिस्ता। तो बिरिस्ता बनाने से हमारे काम इतने इजी हो जाएंगे Ramzan में। तो मैं पहले से ही बिरिस्ता बना के रख देती हूँ इस तरीके से। तो बिरयानी वगैरह बनानी हो या फिर कौरमा वगैरह बनाना हो तो हमारे पास बिरिस्ता तैयार होंगे, ये ऑनियन तैयार होंगे, तो हम लोग इजीली कोई भी वेज हमारी जो चिकन की कोई भी या फिर मटन की कोई भी चीज़ें हमें बनानी हो, बिरयानी बनानी हो तो काफ़ी आसान हो जाता है। इस तरीके से मैं आ, सारे आ, जो बिरिस्ता है इन्हें बना के रख लिया है मैंने और इसे जिपलॉक पाउच में पैक करके रख दूँगी। तो जब भी मुझे बिरयानी बनानी होगी Ramzan में, ऑलरेडी इतने सारे काम होते हैं हमारे पास में और इबादत भी करनी होती है, तो बस इन चीज़ों को हम लोग इस तरीके से कर लेते हैं तो काफ़ी ईजी हो जाता है। जी अब कर रहे हैं हमारी और आ, करीबन टाइम हो चुका था, काफ़ी बच्चों को लग गई थी भूख और मॉर्निंग से मैं किचन में लगी हुई थी। संडे का संडे का दिन है तो हस्बैंड तो जी बाहर खाना खा के आने वाले थे, तो मुझे वो टेंशन नहीं था। तो हमारे लिए बच्चों के लिए मैं बनाने लगी थी मैगी। तो मैगी के लिए मैंने ऑनियन कट कर लिए थे चॉपर में और शिमला मिर्च, और इसमें मैंने बॉयल बॉयल किए हुए कॉर्न ऐड कर दिया है और मटर भी ऐड कर दिया जो मेरे पास में पहले से ही फ्रीजर में थे। और साथ ही में हमारे बेसिक जो मसाले होते हैं वो ऐड कर दिया, रेड चिली पाउडर, सॉल्ट, नमक और धनिया पाउडर। और मैगी के क्यूब्स मैंने इसे निकाल लिया है और जो भी मसाला आता है वो ऐड कर देती हूँ। मैं इस तरीके से मैगी बनाती हूँ क्योंकि मेरे घर में स्पाइसी ज़्यादा ऐड खाया जाता है, तो इसमें वाटर ऐड कर दिया मैंने। और इसे और भी मज़ेदार बनाने के लिए हमें क्या करना है वो आगे आपको बताती हूँ। तो जी मैगी हमारी इसी तरीके से नॉर्मल नहीं बनेगी, इसमें अलग तरीके से हम आ, कुछ फ्लेवर और शाही मैगी बनाएंगे इसे। तो ये जी बन गई हमारी। अब ये तो नॉर्मल मैगी है और इसे हम शाही किस तरीके से बनाएंगे तो हमको आ, आपको आगे बताती हूँ मैं किस तरीके से बनाते हैं। तो जी हमें पैन ले लेना है और लेने ले लेना है और बाउल ले लेना है। बाउल में मैंने ऐड कर दिया है ब्लैक सॉल्ट और सॉरी सॉल्ट ऐड कर दिया है, ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर दिया है और टू एग्स ले लेने हैं और इनको कर लेना है मिक्स। और पैन में जी हमने ऑयल रख देना है। तो पैन में मैंने ऑयल ऐड कर दिया और इसकी ऑमलेट बना लेंगे। तो जी बच्चों को नॉर्मल वाली मैगी पसंद नहीं आती और संडे है तो कुछ स्पेशल होना चाहिए। तो जी हम लोग स्पेशल मैगी बनाने जा रहे हैं, SundaySpecial.
तो जी हमारी मैगी में हम डाल देंगे चीज़। तो इसमें चीज़ का तड़का लगा दिया है, बिना चीज़ के तो बच्चे खाएंगे नहीं। तो जी हमने चीज़ डाल दी है और साथ ही में जो हमने ऑमलेट बनाया था वो ऐड कर देना है इसके ऊपर। और ये कितनी लाजवाब लग रही है। और फिर से चीज़ का तड़का ऐड कर देना है। तो जी हमने चीज़ ऐड कर दी है और टू से थ्री मिनट्स चीज़ को रेस्ट पे छोड़ दिया है। और जी हमारी लाजवाब शाही मैगी बनके तैयार हो गई है। इस तरीके से हमें कट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कितनी मज़ेदार मैगी हमारी तैयार हो चुकी है। तो जी संडे है तो कुछ ना कुछ तो इस तरीके के फास्ट फूड हमें खाने ही चाहिए, क्योंकि वीक में एक दिन तो चलता है। आप देख सकते हैं हमारी शाही मैगी तैयार हो चुकी है। तो जी हो गया है इवनिंग का टाइम और मैं बनाने लगी हूँ हमारा मूंग के दाल का हलवा। तो जो हमने प्रीमिक्स बनाया था उससे तो मैंने आ, पानी ऐड कर दिया था और इसमें केसर और वन कप ही मैं दाल ले लूँगी और वन कप ही मैंने शुगर ऐड कर दी थी। तो जी मैंने उसकी चाशनी नहीं बनानी है, शुगर को हम मेल्ट हुए तब तक हम तो जी फ्लेम हमने बंद कर दी थी और साथ ही में मैंने कढ़ाई ले ली, उसमें घी डाल दिया और बादाम को इस तरीके से ड्राई रोस्ट कर रही हूँ मैं चलनी में डाल के। और हमने पाँच से छः चम्मच मैंने सूजी ऐड कर दी है और टू टेबल स्पून मैंने इसमें ऐड किया है बेसन और वन कप मैंने ऐड किया है जो हमारे प्रीमिक्स मूंग के जो हमने बना के रखा था वो, और उसी से हमारा हलवा बन जाएगा। आप देख सकते हो ये इतने अच्छे से सीख चुका है मूंग की दाल का हलवा। और इस तरीके से आपके घर पे कोई भी गेस्ट आए तो आपको स्वीट की कोई भी टेंशन नहीं रहेगी। तो आप पहले से इस तरीके से आप बना के रख सकते हो तो आपका इजीली मूंग के दाल का हलवा बन जाएगा। और हमने जो चाशनी बनाई थी वो थोड़ी थोड़ी ऐड करते जाना है और इसे मिक्स करते जाना है। तो आप देख सकते हो मैंने पूरा पानी ही ऐड कर दिया, मतलब पूरी चाशनी ऐड कर दी है और इसे मिक्स कर दिया है। और अब इसमें हमने जो बादाम फ्राई किए थे वो ऐड कर सकते हैं। आप चाहो तो और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देना। तो ये हमारा बन गया है लाजवाब मूंग की दाल का हलवा। तो जिन लोगों को मूंग की दाल का हलवा बनाने की इतनी ज़्यादा टेंशन होती थी, आप देख सकते हो ईज़िली हमने बना लिया है और ये हमारे प्रीमिक्स तैयार हो चुके। तो जी हमने बना लिया है प्रीमिक्स में मूंग की मूंग की दाल का हलवा, instant बनने वाला प्रीमिक्स, इडली का प्रीमिक्स और सांभर का प्रीमिक्स, ग्रीन चटनी का प्रीमिक्स बना लिया है हमने। और बिरिस्ता हमने बना के रख दिया है और ग्रीन चटनी भी हमने बना के रख दी है प्रीमिक्स में हमारी। और इस तरीके से आप बना के रख देंगे तो Ramzan में हमें काफ़ी इबादत का भी टाइम मिल जाएगा और हमें थोड़ा सा रेस्ट भी मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप बना के ज़रूर रख लीजिएगा, तो आपके काम काफ़ी आसान हो जाएंगे Ramzan में। और बच्चों का अगर टिफ़िन भी देना होगा तभी भी उन उसमें भी काफ़ी हमें ये टिप्स यूज़फुल होगी। तो उम्मीद करती हूँ आज का व्लॉग आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना फ्रेंड्स। अगर आपके क्वेश्चन हो तो कमेंट्स बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हैं इन प्रीमिक्स के रिकॉर्डिंग और और कुछ भी। तो उम्मीद करती हूँ आज का व्लॉग आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। बाय गाइज़, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।